नमस्कार दोस्तों स्वागते आपसे बगा एक और नए वीडियो में तो आज बजाज मोटर्स द्वारा अपने समय की सबसे चहती बाइक पलसर को न्यू अवतार के साथ N250 और F250 मोडल नेम के साथ लॉंच कर दिया बजाज को हम मैंली अपने घर में पार्क हुए स्कुटर के नाम से जाना करते थे बजाज पलसर की सुरवाद 2001 में हुई थी जब इसमें राउंड शेप में हैडलेंस दिया करते थे और सिंपल बैसिक डिजाइन पलसर इंडिया की first sports bike है जिसने हर college के students को और हर एक bike lever को अपना दिवाना बना दिया था 2001 से सुरवाद करने पर इसने 2006 में जाकर अपनी total 10 लाग यूनिट सेल की थी और आज 2021 में पलसर मोडल की overall इंडिया में 1.20.000 लाग यूनिट जो हैं सेल हो चुकी है तो इस achievement को बजाज मोटर्स पलसर मेनिया कहती है ग्लोबली बात करें तो past 20 years में कई देशों के rider ने पलसर को चुना है पिछले 5 से 6 सालों में ही पलसर में ज़्यादा बदलाव नहीं होने कारण इस पर लोगों का ज़्यादा ध्यान एक्ट्रेक्ट नहीं हो पाया है बजाज ने नियू पलसर में नियू इंजन, सस्पेंशन और चेचिस का यूज़ किया है बजाज इंडिस्ट्री में कई सारे फीचर्स लाने वाली first company है जिससे DTS SI, Exhaustic, Nitrox Suspension और कई सारे फीचर्स जो है उसने लौंच किये थे चलिए अब बात करते हैं Pulsar 250 के Specification की इसमें आपको Tubular Frame Changes का यूज़ किया गया है जिससे Hytosinal Stiffness और Resistance to Stress मिलता है इंजन में यहाँ पर 4-stroke, Oil-Cooled, Fuel-Injected 250cc इंजन मिलता है जो 20.4.5 PS का Power और 21.5 Nm का Talk देता है इसमें 5-speed transmission जो है यहाँ पर यूज़ किया गया है फ्रंट में यहाँ पर Telescopic और Rear में आपको यहाँ पर Monosock Suspension मिलता है जो Rider को एक अच्छा Comfort फील करवाता है इसमें LED Projector Unipode Headlamp दिये गए है With Flanking Reverse Boomer LED DRL के साथ जो की एक अच्छा Front Look इसको देते है Side View Mirror भी काफी अच्छी Looking के साथ दिये गए है जो एक Sports Spike में हमें देखने को मिलते है यहाँ Instrument Cluster में Digital और Analog दोनों का Combination रखा गया है यहाँ आपको जो Thrill Tachometer की Needle को देखने पर मिलता है उसे Agities रखा गया है ताकि Rider को एक Real Feel आए जो की हमें आजकल Digital Tachometer में देखने को नहीं मिलता यहाँ Instrument Cluster में आपको Time और Date की Information, MIL, Side Stand Indicator, Gear Shift Advisor, Trip Meter के साथ कई सारे Other Features भी मिलते हैं Assistant Slipper Clutch यहाँ पर दिया गया है जिससे आप Confidence के साथ यहाँ पर Aggressive Down Shifting कर सकते हैं साथ ही आपको एक Effortless Clutch Pool भी मिलता है Breaking Performance के लिए यहाँ पर Front में आपको 300 mm का Disc Rear में आपको 230 mm का Disc Brake दिया गया है with Single Channel ABS के साथ Wider Tire यहाँ पर Strong Grip के लिए दिये गए हैं Front में आपको 100 Cross Section का Tire और Rear में आपको 130 Cross Section का Tire मिलता है F-250 में आपको Racing Rate और N-250 में आपको Techno Grey Color Option फिल हाल में आपको मिलेंगे New Pulsar आपको 10 November से डिलर्शिप पे मिलने ही स्टार्ट हो जाएगी तो अब बात करते हैं इसके Price की यहाँ पर Pulsar F-250 की Price 1.40 लाक और N-250 की Price 1.38 लाक रुपी है दोनों Price में सिर्फ 2,000 रुपीज का Difference है Price यहाँ पर काफी Attractive है जो की काफी लोगों को पसंद आनी वाली है क्योंकि 250 CC Bike इस Price में सिर्फ बजाज ही ओफर कर रहा है तो यह Attractive Price और Pulsar Mania का जुनून क्या मार्केट में धूम मचा पाएगा यह तो आने वाला समही बताएगा पर एक बात कहिनी होगी कि बजाज ने अपने सबसे चहती Pulsar को फिर से एक नई लाइफ दी है तो आपको कैसी लगी Pulsar 250 तो आज के वीडियो को करते हैं यहीं अगर आप इस चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे राइट स्पार्क चैनल को सस्क्राइब कीजेगा यह वीडियो अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजेगा तो जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ Till the time, stay safe and stay healthy जैहिन, thanks for watching